हेलो स्टुडेंट्स गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे स्वागत है बच्चो आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चनल जारेडा उनलेन क्लासेज में बच्चो आज हम सभी सॉल्फ करेंगे हमारे सब्जेक्ट साइ चर्च ओफ टाइप कोशन से इनज और चर्च ढवर कोशन से बच्चो आपकर और करते हैं विटामिन इस रेस्पॉंसिबल फॉर्ट आर इट्स में सोर्सेज जो देखें बच्चो कॉनसर विटामिन रेस्पॉंसिबल है इस के लिए विटामिन D और इसके main sources क्या है sources है बच्चो इसके milk butter and exposure to sunlight ओके next है which vitamin help in keeping teeth and gum healthy बच्चो इस तीथ और गम को healthy कौन रखता है कौन सा vitamin है तो vitamin C and what are its main sources और इसके sources कौन कौन से है तो देखिए बच्चो lemon orange guava amla and tomato ओके next है बच्चो which mineral help in making blood in our body बच्चो कौन से mineral हमारी बड़ी में में blood बनाने का काम करता है and what are the main sources of this mineral और इस source के main mineral इस mineral के क्या के main sources है तो देखिए बच्चो iron और इसके main sources क्या क्या है तो इसके main sources है पीण्ट तो पीज़ी और मम बच्चो और मेंगी नवन्ट ट और रेकों थेृ और शीम रहारे को फारी पाए तो स्टे बच्चो इसमें होता है काल्शियम और इसका में फंक्शन क्या होता है इसका में फंक्शन होता है कि हमारे बॉंस वा तीत को बनाने में फॉर्मेशन में हैल्प करता है तो इसमें लिए प्लाप करता है इसमें में प्लाप तीत को अंगे इसमें ना तीत का क्य। अफ्या क्य। विटैमिन धाट आर बोडी प्रिपेस इन प्रेजंस आफ सनलाइट तो बच्छो कौन सा विटैमिन है विटैमिन डी कीपस अग गंस हेल्दी तो यह है विटैमिन बच्छो का हमारे बोडी में क्या इंपोर्टेंट रूल है तो बच्छो देखें विटैमिन थ्रू वाटर इल है यह हमारे जो वेस्टेज हैं इसे निकालने में हमारे बोडी से हेल्प करते हैं तो लिखेंगे विटैमिन लिखेंग नुट आगे से अग्यारे रौल being a .... और शनोन से ओर के विए प्रशिव देखेंगे के ऐसे रड़ेशना रदली से खेश्य। from the body, as well as regulating body temperature, it also maintains softness of joints, in addition we also keep water out of the body through, sweat, urine and breathe. Next question number 7, complete the table. This is vitamin and mineral sources and deficiency disease. This is vitamin D, exposure to sunlight, and milk, butter. Next, iron, iron source, liver, meat and green vegetables. और इसके इससे कौनसी बिमारी हो सकती है? अनेमिया. Next है बच्चो, source is orange guava lemon. तो यह है vitamin C. और इससे कौनसी डेफिशेंसी हो सकती है? इसकर भी. तो इस तरह से आप सभी को यह worksheet को solve करना आई हूँ. बच्चो आप सभी को अच्छे से समझ में आए होगा. बच्चो अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें. जादा से जादा वीडियो को शियर करें. साथ ही साथ नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट जरूर लिख कर बता हैं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा. और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले. यह वाछिं परूंग भूजितों मेरा वूल मैशर करें. बोन्स और तीध बाचों कॉनसा मिन्रल है जिसकी हैप से बोन्स और तीध स्चॉंग होते हैं calcium नेम टू सोर्स और विटामिन ए विटामिन ए के टू सोर्स है carrot and mango mineral found in sea water sea water में बाचों कॉनसा मिन्रल पाया जाता है आयो आयोडाइन तो गेत रिड़ अफ कॉंस्टिपेशन वी शुड एट बच्वों कॉंस्टिपेशन से बचने के लिए हमें फाइबर खाना चाहिए लाइक पल्सीज और मूंग दाल मिल्क दाज नॉट कंटेन विटामिन मिल्क में बच्वों कॉंसा विटामिन नहीं होता है विटामिन सी इसमें नहीं होता है